नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। मुझे बहुत सारे YouTube पे कमेंट आते हैं कि सर हमारे पास माइक्रोफोन नहीं है, तो क्या हम मोबाइल के ऊपर अपने वोकल्स रिकॉर्ड कर सकते हैं या गिटार या कोई इंस्ट्रूमेंट रिकॉर्ड कर सकते हैं और गाना बना सकते हैं? डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको पहली चीज़ बता दूं कि आपका जो मोबाइल है उसकी रिकॉर्डिंग जो है, मोबाइल फ़ोन की बात कर रहा हूं, वो एक प्रोफेशनल माइक्रोफोन से डेफिनेटली कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन जब आपके पास माइक्रोफोन है ही नहीं, कोई इंटरफेस है ही नहीं, तो क्या करें? क्या हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। तो मैं आपको एक बताता हूं, एक अच्छी ऐप है, उसके अंदर कुछ बहुत अच्छी ऑप्शंस भी हैं, किस तरह से हम उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं और बढ़िया फॉर्मेट में, सो that मैं किसी भी डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन के अंदर उसे ले जाऊं और आगे प्रोसेस करूं। Let's do it. तो आप जाएंगे अपने प्ले स्टोर में और वहां जाकर आप सर्च करेंगे डॉल्बी ऑन। मैंने यहां से इंस्टॉल किया, लीजिए इंस्टॉल हो गई। खोलते हैं और जैसे ही आपके सामने ये ऑप्शन आई आप कर देंगे स्किप, ठीक है, not now, no thanks, और आपके सामने ये ऐप खुल गई है। ऑब्वियसली हम जानते हैं इस माइक पर हम क्लिक करेंगे और वो रिकॉर्डिंग करेगा, लेकिन सबसे पहले मैं नीचे यहाँ सेटिंग्स पर जाता हूँ और बिल्कुल नीचे जाता हूँ, यहाँ पर मैं करूँगा लॉसलेस ऑडियो, क्योंकि हम देख सकते हैं 16 बिट वेव फाइल वो 48 किलोहर्ट्ज पे रिकॉर्ड करेगा। ठीक है, मैंने ऑन कर दी। मैं वापस जाता हूं और अब कुछ रिकॉर्ड करके हम देखेंगे। नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर, और यह आवाज आप सुन रहे हैं डॉल्बी ऑन ऐप पर। जैसे ही मैंने स्टॉप किया, आप देख सकते हैं यहां पर है कि कितनी सारी ऑप्शंस आ गई हैं। नॉइज रिडक्शन उसने अपने आप कर दी है, डायनामिक ईक्यू भी यूज किया है, स्टीरियो थोड़ी विड्थ दे दी है, कंप्रेशन भी कर दिया है, डी-एसिंग भी कर दी है। क्या बात है, नॉर्मलाइजेशन सब कुछ उसने अपनी तरफ से एक एआई की मदद से कर दिया है। मैंने गॉट it किया। जैसे ही रिकॉर्डिंग होती है मैं इस पर क्लिक करता हूं, हमारे सामने आ गई। यहां आप नीचे लेफ्ट साइड पर देखेंगे टूल्स, मैं इस पर क्लिक करता हूं तो बहुत सारी यहां पर ऑप्शंस आती हैं। नॉइज, जिससे आप अपना रूम नॉइज कम या ज्यादा कर सकते हैं, करके देखिएगा बहुत इंपैक्ट पड़ता है। टोन, मैं टोन से लो, मिड, हाई तीनों फ्रीक्वेंसीज के साथ खेल सकता हूं, मैं बूस्ट कर सकता हूं, ट्रिम कर सकता हूं और भी बहुत सारी चीजें कर सकता हूं। मैंने बैक किया, यहां शेयर वाले पे क्लिक किया, मैं Soundcloud, Instagram, Facebook कहीं भी शेयर करना चाहूं तो कर सकता हूं, या फिर नीचे एक्सपोर्ट लॉसलेस इस पे क्लिक करूंगा तो एकदम लॉसलेस फॉर्मेट के अंदर वो डाउनलोड हो जाएगा और आप अपने किसी भी डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन में उसे यूज कर सकते हैं आगे गाना बनाने के लिए, कोई वॉइस ओवर या कुछ भी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ तभी जब आपके पास प्रोफेशनल माइक्रोफोन ना हो। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।